Hello everyone and welcome back to study practically तो कैसे हैं आप सब लोग आशा करता हूँ कि आप सब एकद मस्त होंगे और आप अपने जिंदिगे में कुछ नहीं सीखने का कोशिश कर रहे होंगे तो आज का टॉपिक है प्रमोशनल मिक्स तो मैं आपको पता दूँ कि इस सारे वीडियो जो है चाहे वो फोर प अब इस से डेटेट और इंफॉर्मेशन लेते जाए लेते जाए और लेते जाए तो आईए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं तो प्रमोशनल मिक्स मैं आपको पता दूँ कि अगर आपको नहीं पता ऐसे तो पता ही होगा क्योंकि आप यहां पर प्रमोशन आता है यह इसका मिक्स को हम लोग प्रमोशन मिक्स कैता है अब यह तो सब के लिए से दूर्म और jak भी कहा जाता हैब तो रहाच भाई मिक्स मिक्स का तो सारा आचाया वो product mix, price mix, place mix या promotional mix, यह खाली एक mixture है अपने नाम का, मतलब कि promotional mix मतलब की it is a mixture or a blend of various types of promotional methods available for a company, like कि जितने methods available एक company के पास जैसे कि वो अपना promotion कर सके उसे हम लोग promotional mix के नाम से जानते हैं, उसी में से कोई एक best हो जाता है जो company चुन लेती है और उसे अपना growth के तरफ, growth के तरफ aim करती है तो आईए जल्दी से एक एक करके इसके tools, types, जो भी बोली हम लोग उसको जानना शुरू करते है तो promotional mix के चार आते हैं आपको basically सबसे पहला advertising, दूसरा होता है sales promotion, तीसरा होता है public relations और चौता होता है personal selling, तो आईए एक एक करके इनको पढ़ना शुरू करते है, सबसे पहला advertising तो advertising क्या है वहिए, तो advertising एक ऐसा method है जिससे कि company अपने आपको promote करती है, जिससे कि और जादा से जादा लोग उसको जान पाएं और एक और पहली बाद advertising हमेशा paid form of promotion होता है, क्योंकि advertising code जासा books definition define करते है paid form advertising होता है, पैसे दे करके advertising किया जाता है, तो जब आप पैसे दे करके advertise कर रहे हो, तो आप अपना branding चाहोगे, अपना positive image करना चाहोगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचना भी चाहोगे, तो यही advertising के साथ भी होता है, advertising is a form of paid promotion, which a company uses to reach a large various customers और large various targeted audience of that company, तो यह आपका advertising हो गया, दूसरा आपको आता है, personal selling या sales promotion पर लेते हैं दूसरा, जैसे मैंने कहा था number wise में, तो दूसरा आता है sales promotion, तो sales promotion क्या हो गया, sales promotion मतलब की sales को promote करने का method, मतलब की sales को कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, उसके different methods होते है, different tools होते है sales promotions के, जो क sales promotion में आपको समझा दूँ, यहाँ पर क्या होता है, sales promotion मतलब की sales को promote करने के different methods, tools हो यूज किये जा रहे हो, उसे हम दो sales promotion के नाम से जानते है, तो जैसे की sales promotion के tools क्या क्या होगा है, sales promotion tools होगा जैसे की discounts, cashbacks, rebates, holidays, फिर आपको discount vouchers, फिर उसके बाद food meals, vouchers, restaurant discount vouchers, ऐसे बहुत सारे जो एक तरसा offer जो दिये जाते है customer को ललचाने के लिए, वो sales promotion के techniques, tools होते है, तो यहाँ पर हो क्या रहा है customers को actually क्या किया जा रहा है, एक company customers को attract करने के लिए different लाला जिसको जिसको जाते है, वो दिये जाते है, जिसे कि लोग और जादा से जादा आएं, मतलब कि जैसा देख फ्री तो भी इस रहा है, तो यह सब कुछ आपको जब मिलेगा, किस rate पर मिले गा बया, तो इसी rate पर मिलेगा, बहुत जादा है तो यह आपका sales promotion होता है, तीसरा आपको आपको आता है personal selling, नहीं, छॉछा था personal selling, तीसरा आता है public relations, तो public relations ऐसा हमावीं आपको बता नीचे लिख सकते हैं चाहिए पहली बात तो पब्लेक लेशन के साथ रिलेशन कैसे है कंपनी के तो हमेशा पब्लेक लेशन के थू मकसद यही होता है कि पॉजिटिव ब्राइंड इमेज बनी रहे कंपनी की क्योंकि एक कंपनी चाहती है कि उसके पास भी एक लॉयल सेट सके और दुबारा प्रूफ कर सके तो वह लॉयल सारी कंपनिया चाहती है तो उसी क्रियेट करने के चक्र में उसको क्रियेट किया कैसे जब तर पब्लेक लेशन के थूरू पब्लेक को रिलेट कर पाएंगे अच्छे से उनके साथ रिलेशन मेंटेन करेंगे तो वह एक चो रहा था तो एक बार शीशा उसके मार के देखा गया गेंस है उसको बोला गया था कि कुछ नहीं होगा लेकिन तूड गया शीशा तब भी तो वह क्या हो रहा है वहाँ पे तो अगर आपका लाइव ब्रैंडिंग मतलब कि क्या हो रहा कि नेगटिव इमेज क्रियेट हो तो इलान मस्क ने क्या किया वहाँ पे एक सौरी वीडियो निकाला उनसे लोगों से माफी वाँगी और वीडियो में दिखाया रीजन बता है कि क्यों वह शीशा फूटा और उसको सही भी करके बता दिए कि अब वह सही हो गया प्रॉब्लम तो यहां पे क्या हो रहा एक प होता है तो आप जानते हो कि सबसमान आप ऐसे तो मोबाइल फिर्म में लोगों के घर तक लेकर पहुंच सकते हो लेकिन नहीं परसनल सेलिंग ऐसा चीजों के लिए यूज होता है जो कि कंपनी के थोरसा इफेक्ट मतलब महेंगा हो और लोग उसको ऑनलाइन पर्चेस करना नहा पसंद करें तो वो सबसमानों के लिए परसनल सेलिंग ज्यादा प्रिफर किया जाता अब जैसे कि मान कहले कि बाइजूस आप नहां जाते होंगे बाइजूस कोर्सेज ओफर करता है 30,000-40,000 रुपीज के वो बच्चों के लिए जो कि 9 क्लास, 10 क्लास, 12 क्लास, IIT जह वहाँ पर डारेक्ट वो फील नहीं आता क्योंकि बंदे को 20-30,000 रुपे स्पेंड करने है तो बंदा कल स्पेंड करेगा जब उसके साथ थोड़ा कोई उसको समझाने है कि यह 30-40,000 रुपे क्यों वो लिए जा रहे क्यों एक कोचिंग या एक ट्यूशन टीचर से जादा अच्छा है क्यों यह आपके बच्चे से लेकर कि आपके जितने भी बाकी नीचे बच्चे उनके भी कोर्सेस के लिए जादा फाइद मन रहेगा यह परसनल सेलिंग पर समझाद अच्छे से समझाए जाता है आप लाइव टेस्ट कर पाते है उसको और कंपनी बहुत सारे अच्छा है उस प्रोडक्ट में क्या खराब है उस प्रोडक्ट में क्या हमें अपनी सर्विसेस अच्छी करनी की ज़रूरत है हमारे सेल्स एक्जेक्योटिव ने कैसे बात की लोगों से हमारे कस्टमर से यह सारे वेरियस सोर्सेस फील्स हैं जो कि परसनल सेलिंग से और अ यही है आज की वीडियो में आशा करता आपको अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो जल्दी से अपने दोस्तों में शेयर करो और हुनको भी बेजो यार यह वैलियोबिल कॉंटेंट ताकि वह भी एक्जाम्स में अच्छा चल लिखे पासवास हो कम से कम और आपको भी अच्छा आपना दूआ हुआ करें आपके लिए भी भगवान से प्रास्ता करें कि या इसका भी सब बढ़िया हो जाए तो मिलते हैं इसी साब तक लिए वीडियो को लाइक कर दो यार और कमेंट बॉक्स में जाकर करो आपको क्या-क्या नेक्स टॉपिक्स पर वीडियो च सिखाते हैं और मेरे साथ बोतरी जाहिन वंदे मात्रम